सबसे पहले अपने फ़ोन के, अपने लैपटॉप के या पीसी के किसी भी ब्राउज़र में जाइए, वहाँ पे आपको टाइप करना है ऑनलाइन, जैसा मैं मैंने पहले टाइप किया हुआ है तो ये आ गया है online test H R Y dot G O V dot in, department of technical education, state government of Haryana, India. यहाँ पे आप क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का आपके सामने इंटरफेस आएगा। जो ये इस प्रकार का इंटरफेस आए, यहाँ पे आपको बॉटम फेज में चलना है। यहाँ पे आप देखिए दोस्तों, click here to apply, click here to apply पे आप क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक नया पेज आपके सामने आएगा जिसमें सभी इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं। तो जब भी आप अप्लाई करें कंप्लीट इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लें। पढ़ने के बाद यहाँ पे आप बॉटम फेज में जाएं और बॉटम फेज में जाने के बाद यहाँ पे यस पे क्लिक करें। Yes I have read all the above mention instructions carefully. इसके बाद I agree पे क्लिक करें। जैसे ही आप I agree पे क्लिक करेंगे तो ये कोर्स का सिलेक्शन मांगेगा कि आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, Diploma Engineering के लिए या डिप्लोमा फार्मेसी के लिए। तो यहाँ पे मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ Diploma Engineering के लिए। तो Diploma Engineering पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे ये बोर्ड पूछेगा, select board of qualifying exam. Board of qualifying exam में आपने कहाँ से पास किया है, Haryana board of school education से किया है, हरियाणा ओपन स्कूल से, सीबीएसई से या बनस्थली विद्यापीठ बिहार, जो भी यहाँ पे आपने किया है तो वो आप क्लिक करें। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करने वाला हूँ Haryana board of school education. इसके बाद अपना रोल नंबर, जो आपकी एजुकेशन है उस एजुकेशन का आपको रोल नंबर यहाँ पे टाइप करना है। यहाँ पे रोल नंबर को टाइप करें। रोल नंबर टाइप करने के लिए सिंपल सा बहुत ही आसान सा मेथड है, मोबाइल की सहायता से आप इसको आसान से टाइप कर सकते हो। इस प्रकार टाइप करें। इसके बाद आप अपना नेम इस प्रकार से नेम टाइप करने के बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन मांग रहा है ये यहाँ पे सेलेक्ट पासिंग ईयर। तो सेलेक्ट पासिंग ईयर जो भी आपका है, कब आपने वो आपकी जो क्वालिफाइंग एग्जाम है कब पास किया, उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करें। उससे पहले एलिजिबिलिटी को देख लें। मैट्रिक जो है वो एटलीस्ट 35% से होनी चाहिए। एससी और केएम कैटेगरी के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 33% अलाउ है क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन के अंदर जो आपकी परसेंटेज है। इसके बाद कंटिन्यू पे आप क्लिक करें। जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे एक नया पेज आपके सामने आएगा जिसमें आपकी कंप्लीट डिटेल्स जो हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे ही आपने अपना रोल नंबर डाला तो यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ भी आ चुकी है अपने आप ऑटोमेटिकली, आपके पिताजी का नाम भी माताजी का भी नाम आ चुका है। तो यहाँ पे आप अपना टाइप करें जेंडर, इस प्रकार से जेंडर टाइप करने के बाद नीचे बॉटम पेज में जाएं, मोबाइल नंबर टाइप करें। तो यहाँ पे हम मोबाइल नंबर टाइप करने वाले हैं।
इस प्रकार मोबाइल नंबर टाइप करें। व्हाट्सअप नंबर आप दे सकते हैं जो कि ऑप्शनल है, जो आपकी मर्जी है दोस्तों, जो भी। इसके बाद ईमेल एड्रेस जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि ज़रूरी है, आपको मेंशन करना ही पड़ेगा। यहाँ पे हम मेल आईडी टाइप करने वाले हैं दोस्तों। इस प्रकार अपनी मेल आईडी टाइप करें। इसके बाद सभी स्रोतों से माता पिता की वार्षिक आय, जो भी आपके माता पिताजी की वार्षिक आय है उस पर यहाँ पे क्लिक करें कि मोर देन 50 है, इक्वल टू 50 है, अबव है, अबव वन लाख टू लाख, जो भी आपकी है तो यहाँ पे आप क्लिक करें। आधार नंबर आपका सेल्फली जो कि इसने ऑटोमेटिकली उठा लिया कंप्यूटर की सहायता से। क्या आप हरियाणा के निवासी है, do you belong to Haryana resident category है तो यस, अदरवाइज नो। इसके बाद कैटेगरी कौन सी है तो उस कैटेगरी पे यहाँ पे आप क्लिक करें, जैसे Haryana general, schedule caste of Haryana, backward class A, B C, B, जो भी आपकी है उस पर आप क्लिक करें। उप श्रेणी का चयन करें, सब कैटेगरी ओपन है, कोई कोटा है आपके पास, एक्स सर्विसमैन, फ्रीडम फाइटर, तो यहाँ पे आपको वही क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है, क्या आप दिव्यांग हैं, यस या नो, जो भी आपके अकॉर्डिंग वहाँ पे आपको क्लिक करना है। इनमें से कोई आपकी श्रेणी है, economical weaker section, Haryana government school topper, Kashmiri migrant, Mewat area resident हैं, या फिर शिवालिक डेवलपमेंट बोर्ड एरिया के हैं, या ट्यूशन फी वेवर स्कीम के तहत हैं, तो जो भी आपका है उसको क्लिक करें। आप किस क्षेत्र से संबंधित रखते हैं, ग्रामीण क्षेत्र है या यहाँ पे अर्बन शहरी है, तो यहाँ पे आपका जो भी है उसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना संपर्क पता पूरा टाइप करें, जो भी यहाँ पे आपका संपर्क पता है, विलेज है, जो भी चीज़ें हैं, इस प्रकार क्लिक करें। कंप्लीट आपको यहाँ पे टाइप करना है। इस प्रकार कंप्लीट टाइप करने के बाद दोस्तों नीचे के सेक्शन में चलें, जो अभी आपका टाउन है यहाँ पे उसको यहाँ पे डालें। इसके बाद नेक्स्ट अपने ज़िले का चयन करें, कौन सा आपका ज़िला है, तो जैसे यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है। फिर आपका ज़िले का जो पिन कोड है उस पिन कोड को टाइप करें। यहाँ पे आप इस प्रकार से टाइप करें।
टाइप करने के बाद बॉटम फेज में चलें। यहाँ पे आपके सेल्फली रोल नंबर खुद से आ रहे हैं, परीक्षा आपकी क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, तो यहाँ पे आपका मैट्रिक जैसा मैंने स्टार्टिंग बताया था 35% से होनी चाहिए, रिजर्वेशन एससी और केएम कैटेगरी के 35% पे होनी चाहिए। तो इसको क्लिक करें यदि कंप्लीट है तो। पास्ड आपने कर ली और जैसा मैंने भरा यहाँ पे 2019, आपकी पात्रता परीक्षा के संस्थान का प्रकार क्या गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट एडेड या प्राइवेट स्कूल, तो ये आपको यहाँ पे जरूर चेक करना है जिससे भी आपने किया है। तो यहाँ पे आप क्लिक करें। अपनी पात्रता परीक्षा के संस्थान का स्थान, वो आपका जो स्कूल है वो कहाँ पे है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद बॉटम फेज में जाएं और अपना पासवर्ड डालें। ये ध्यान रखें पासवर्ड आपका स्पेशल टाइप का कैरेक्टर होगा, जैसा आप इसने लिखा हुआ मैक्सिमम एट मैक्सिमम नंबर है और ट्वेल्व मिनिमम एट है और ट्वेल्व कैरेक्टर मैक्सिमम है। और ये ए से लेके जेड तक स्मॉल में भी होने चाहिए, कैपिटल में भी, एक न्यूमेरिक कोई वैल्यू होनी चाहिए और स्पेशल कोई कैरेक्टर होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है कोई कैपिटल अक्षर, कोई भी आप बना सकते हैं, एट द रेट लगा सकते हैं, जैसा आपको लगे वहां पे, तो उस तरह का आप करें। दोबारा से वही आपको क्लिक करना है सेम, इस प्रकार आप करें। एक सिक्योरिटी क्वेश्चन, या तो अपना पेट नेम डालें या फिर अपना चाइल्डहुड हीरो जो है उसका डालें या फिर फेवरेट मूवी, जो भी आपको डालना है वो यहाँ पे डालें। जैसे पेट नेम हम डाल रहे हैं तो यहाँ पे आपको आंसर लिखना है। और इसके बाद यहाँ पे बॉटम फेज में जाना है, कौन से डेजिग्नेटेड सेंटर पे आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है, डेजिग्नेटेड सेंटर से मीनिंग क्या है, जिस सेंटर पे आपका वेरिफिकेशन होगा, ये आपका चयनित केंद्र नहीं है, जहां पे आपका एडमिशन हो जाए वो केंद्र नहीं है, ये वो केंद्र है जहां पे आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो वेरीफाई होंगे। तो अपने नज़दीक से नज़दीक देने का कोशिश करें, यहाँ पे ढूंढ लें जो आपके नज़दीक का होगा उसी को आपको देना है, यहाँ पे अपना एंटर करना है। ये ध्यान रखें, ऐसा ना हो कोई आप दूर का कॉलेज डाल दें और आपको वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आए। तो इसलिए कोशिश करें अपने नज़दीक का जो सेंटर है उस नज़दीक के सेंटर को ही यहाँ पे ढूंढें। तो यहाँ पे मैं देने वाला हूँ government polytechnic Manesar, district Gurgaon, आप दे सकते हैं कोई भी कॉलेज। तो यहाँ पे मैंने ये दिया और इसके बाद सिक्योरिटी जो कोड है वो आपको डालना है। तो यहाँ पे आप कोई भी डेजिग्नेटेड सेंटर अकॉर्डिंग टू आपकी रिक्वायरमेंट के दे सकते हैं। इसके बाद नीचे सिक्योरिटी कैप्चा देना है इस प्रकार से। यहाँ पे करने के बाद सेव डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे सेव डिटेल्स पे क्लिक करें। फिर ये बोल रहा है please ensure that all the details entered by you are correct, कि आपने जो डाली है वो सभी करेक्ट हैं और क्या आप सबमिट करना चाहते हैं। यहाँ पे ओके पे क्लिक करें।
जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे, ये देखिए दोस्तों आपका एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन का जो नंबर है वो आ चुका है और यहाँ पे Diploma Engineering, Diploma Engineering के लिए आपने अप्लाई किया है। अपलोड आपके फोटो और सिग्नेचर करने हैं, तो अपने अपलोड फोटो सिग्नेचर जो है वो थर्टी के बी से नीचे होने चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में होने चाहिए। ये ध्यान रखें दोस्तों, ये दोनों जो हैं ये तीस के बी से नीचे और जेपीजी ही या जेपीईजी दोनों में से कोई भी एक फॉर्मेट में होना चाहिए। अब यहाँ पे आप चूज फाइल पे जाएं फोटो के लिए और चूज फाइल पे जहाँ पे आपकी वो फाइल है उस फाइल को आपको ओपन करना है। तो ये ध्यान रखें, जो भी आपने वहाँ पे फाइल बनाई हुई है दोस्तों, तो उस फाइल के अंदर जाएं और फाइल के अंदर जाने के बाद फिर आपको ओपन कर लेनी है। जैसे यहाँ पे मैंने की हुई है तो यहाँ पे इस प्रकार से ओपन करें और ये फोटो आ गई। इसके बाद दोबारा से जाएं, दूसरी जो आपका साइन है तो यहाँ पे साइन पे क्लिक करें। ये दोनों चीज़ें आ चुकी हैं। आने के बाद सेव एंड अपडेट पे जाएं, तो सेव एंड अपडेट पे क्लिक कर दें। इस प्रकार से यहाँ पे आपका जो फॉर्म है वो फिल हो चुका है इतना। यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स को सभी को चेक कर लें। ऊपर आपका एप्लीकेशन नंबर लिखा हुआ है, नीचे आपके मोबाइल नंबर, मेल आईडी, ये सभी चीज़ें आपके सामने स्क्रीन पे, नीचे फोटो। अब आपको दोबारा से ये केस सेंसिटिव जो, अ, सिक्योरिटी कोड है, एंटर सिक्योरिटी कोड, यहाँ पे आपको टाइप करना है, जैसा आपके सामने स्क्रीन पे है। इस प्रकार से आप टाइप करें और ये टाइप करने के बाद बॉटम पेज में आपको कंफर्म करना है। किसी प्रकार की कोई डिटेल एडिट करनी है तो आप एडिट रजिस्ट्रेशन पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको कंफर्म रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। कंफर्म रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पे बता रहा है you have confirmed your registration detail but marks details are still pending. अब आपको आपके जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसकी मार्क्स जो डिटेल है उनको आपको फिल करना है। तो ओके पे क्लिक करें। ओके पे जब क्लिक करेंगे नया पेज ओपन होगा। अब यहाँ पे ये बोल रहा है select the pattern of your board result. आपका जो बोर्ड रिजल्ट आया था उसका पैटर्न रिजल्ट मार्क्स में था या ग्रेडिंग सिस्टम में था। तो मैं मार्क्स पे क्लिक करने वाला हूं और यहाँ पे मार्क्स फिल करेंगे। एग्रीगेट आपके कितने आए यहाँ पर, सबसे पहले उनको फिल करें। तो यहाँ पे मैं फिल कर देता हूं इस प्रकार से। मैक्सिमम कितने में से थे, मीन्स आउट ऑफ कितने में से ये नंबर थे यहाँ पे, वो आपको टाइप करने हैं। इसके बाद मैथ में कितने नंबर थे वो भी जरूर लिखें यहाँ पे। तो मैथ के नंबर मैं टाइप करने वाला हूं। इसके बाद आप कितने में से थे इसको भी टाइप करें। फिर नेक्स्ट है साइंस, तो साइंस में कितने नंबर थे वहां पे उसको टाइप करें।
आउट ऑफ कितने नंबर थे ये भी जरूर लिखें। नेक्स्ट है फिर इंग्लिश, इंग्लिश के नंबर आपके कितने रहे यहाँ पे उनको टाइप करें। ये परसेंटेज में बहुत मैटर करते हैं, इसलिए इनको बिल्कुल एकदम प्रॉपरली और करेक्ट फिल करें, अदरवाइज आपको फिर एडमिशन के दौरान बहुत सी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा, तो ये ध्यान रखें। इसके बाद जो आपकी टेंथ सर्टिफिकेट है, जो आपकी सर्टिफिकेट यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए है, मीन क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन की है, तो उसको आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो ये ध्यान रखें कि यहाँ पे आपकी वो पीडीएफ फाइल में होनी चाहिए, पीडीएफ फाइल ही आपकी यहाँ पे अपलोड होगी। तो पीडीएफ में आपको मर्ज करने के लिए यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है, यदि आपने वो पीडीएफ में कन्वर्ट पहले से नहीं की है तो लिंक फॉर पीडीएफ मर्जिंग, तो यहाँ पे आप मर्ज कर सकते हैं आसानी से और फिर उसको अपलोड करें। चूज फाइल पे क्लिक करें। जैसे ही चूज फाइल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका ऑप्शन आएगा जहाँ पे आपने अपने डेस्टिनेशन पॉइंट पे रखी हुई है, मीन्स फोल्डर के अंदर जो है, तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के लिए अपनी फाइल को यहाँ पे आप ढूंढें जो आपके मोबाइल फ़ोन में रहेगी, जहाँ पे आपने उसको रखा हुआ है। तो यहाँ पे जाएं दोस्तों और अपना जो कंसर्न फोल्डर है उसमें से उस फाइल को उठाएं। जैसे यहाँ पे मैंने मर्ज की हुई है तो यहाँ पे ये देखिए। फिर इसके बाद ये फाइल जब आ जाएगी आपके सामने तो अपलोड पे क्लिक करें। जैसे ही आप अपलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी फाइल को वो बताएगा कि आपकी वो अपलोड हो चुकी है। देखने के लिए click here to view uploaded DMC पे जाएं। नीचे लिखा हुआ है पीडीएफ फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली। इसके बाद सेव डिटेल पे क्लिक करें। जैसे ही आप सेव डिटेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिटेल सब आ चुकी है। You are, you have successfully submitted your personal detail and marks grades secured in your qualifying examination, application number, आपका नेम, ये सभी डिटेल्स। अब आपका पेमेंट का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। केवल ऑनलाइन पेमेंट है जो कि आप कार्ड से कर सकते हैं या फिर आप वहाँ पे अपने किसी नेट बैंकिंग की सहायता से, बहुत सारे मेथड्स हैं। तो चलते हैं ऑनलाइन ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद बॉटम पेज में यहाँ पे आपको चलना है पेयू। पेयू की तरफ से ये पेमेंट होने वाले हैं, तो पेयू पे आप क्लिक करें। जब पेयू पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, किसकी सहायता से कर सकते हैं, card, credit, debit card, EMI, net banking से कर सकते हैं, वॉलेट से कर सकते हैं, यहाँ पे एचडीएफसी बैंक पे, यूपीआई किसी भी, गूगल पे, तो it means बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी आपको ऑप्शन चूज करना है उस ऑप्शन की सहायता से अपनी पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो पेमेंट है वो नेट बैंकिंग की सहायता से करने वाला हूँ। नेट बैंकिंग पे क्लिक करें, जो भी आपका बैंक है उस पर आपको जाना है। जैसे यहाँ पे मैं एसबीआई पे क्लिक करने वाला हूँ। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये पेमेंट दिखा रहा है दो सौ सत्रह रुपये और सात पैसे। It means यहाँ पे आपका जो चार्जेज है वो यहाँ पे लगने वाला है एक्स्ट्रा। इसके बाद दूसरा कोई ऑप्शन चेक कर लें तो it means वापस बैक जाएं। बैक जाने के बाद वो आपको चेक करना है। तो यहाँ पे हम चलने वाले हैं वापस। ये यहाँ पे दोस्तों हम एक बार फिर से चेक कर लेते हैं कि कोई भी जो यूपीआई है क्या उससे भी ज़्यादा पैसे लगेंगे या दो सौ रुपये लगने वाले हैं। तो यूपीआई से हम चेक करते हैं। यूपीआई से यहाँ पे दो सौ रुपये लगेंगे दोस्तों। टोटल पेबल अमाउंट जो कि नेट बैंकिंग में ज़्यादा लग रही थी, तो आप यहाँ पे फ़ोन पे से, गूगल पे से, भीम ऐप से, पेटीएम से, अमेजन पे से, किसी भी ऐप से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फ़ोन पे से करने वाला हूँ, तो फ़ोन पे पे क्लिक करें। इसके बाद अपना फ़ोन पे का अकाउंट जो है उससे पेमेंट करें। इस प्रकार आपको वहाँ पे डालनी है और यहाँ पे अपना वेरीफाई कर लें। तो ये वेरीफाई कर लेगा और इसके बाद प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं प्रोसीड पे क्लिक करने वाला हूँ। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो आपको अपने फ़ोन की फ़ोन पे में जाना है। फ़ोन पे में जाके ये पेमेंट आपके सामने आएगी और उस पेमेंट को आपको पे कर देना है। तो इसका ज़रूर ध्यान रखें दोस्तों कि फ़ोन पे जैसे एप्लीकेशन आप ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपके पास पे का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ पे आप पे कर दें और आसानी से वहाँ पे आपकी पेमेंट हो जाएगी। तो इस प्रकार ज़रूर ध्यान रखें। बहुत सिंपल सा ये मेथड है पेमेंट करने का। तो वहाँ पे पे करते ही यहाँ पे आपकी वो पेमेंट शो, ये देखिए जैसा मैंने पे की तो यहाँ पे दिखा रहा है और ये पेमेंट हो चुकी है कंप्लीटली आपकी। इसका यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट लें और स्क्रीनशॉट ले लें या प्रिंट ले लें, डाउनलोड कर लें एज ए पीडीएफ के रूप में, ये बहुत ही बेटर रहेगा। इस प्रकार आप अपना कंप्लीट फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। तो ये सिंपल सा प्रोसीजर था Diploma Engineering Haryana polytechnic के लिए टेंथ बेस के जो विद्यार्थी अपना फॉर्म फिल करना चाहते हैं, ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर था। इस प्रोसीजर से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।